JAI HIND दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों, जवानों और पूर्व सैनिकों के जिन मुद्दों पर मैं बात करने वाला हूं वो इस तरीके से हैं। 18 महीने के DA Arrears पर बात करेंगे, fitment factor at the rate of 3.68 इसके ऊपर बात करेंगे, प्रोविडेंट फंड के ऊपर बात करेंगे और अप टू रुपीज़ फाइव लाख क्षतिपूर्ति कहाँ पूर्व सैनिकों को किस तरह से होगी इसकी बात करेंगे। और ये सारी बातें आइए अब देखते हैं एक एक करके विस्तार से। तो देखिए दोस्तों, पहली खबर जिसमें कर्मचारियों को एक बड़ा झटका लगा है, क्योंकि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड की जो ब्याज दर हैं पिछले 40 साल में वो सबसे निम्न स्तर पर आ गई हैं। अब वो घटकर हो गई है 8.1%, यानी कि अब आपका जो प्रोविडेंट फंड है उस पर आपको 8.1% ब्याज ही मिलेगा। तो दोस्तों अब मैं बात करूंगा फिटमेंट फैक्टर और DA Arrears के ऊपर। DA Arrears ये वो 18 महीने के एरियर की बात कर रहा हूं मैं, जो कोविड के टाइम पर केंद्रीय कर्मचारियों को, जवानों को, पेंशन भोगियों को, यानी जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनको नहीं दिया गया है। और फिटमेंट फैक्टर जो 7thpaycommission में 2.57 से लागू किया गया है, इनके ऊपर सोशल मीडिया में आए दिन अटकलें लगाई जाती हैं। कभी कोई फेस्टिवल आता है तो उससे पहले, कभी डेट ईयर बदलती है तो उससे पहले, कभी कोई इलेक्शन आता है तो उससे पहले ये मुद्दे छाए रहते हैं। और मेरे काफ़ी व्यूवर्स के पॉइंट आते रहते हैं कि फिटमेंट फैक्टर के ऊपर बताइए क्या अपडेट है और जो DA Arrears है 18 महीने का वो मिलेगा या नहीं। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको क्लियर बता दूं कि सातवां पे कमीशन लागू होने के बाद 5 साल से भी ज़्यादा का समय निकल चुका है। अब आठवां पे कमीशन आने के लिए 5 साल से भी कम समय बचा है। तो दोस्तों ये बिल्कुल स्पष्ट है, क्लियर कट है कि जो फिटमेंट फैक्टर है 2.57, ये फिटमेंट फैक्टर 3.68 नहीं होने वाला है किसी भी कंडीशन में। अब रही बात आपके DA Arrears की, जो 18 महीने का मिलने वाला है, उसके ऊपर गवर्नमेंट कई बार बता चुकी है, वो भी आपको नहीं मिलने वाला है। तो इसकी होप ना करें, ये बिल्कुल क्लियर कट है। अब चुनावें भी निकल गए, बीच में जो चुनाव आए थे कुछ लोग उसकी अटकलें लगाते हैं। समय समय पर ये मुद्दे सोशल मीडिया में उठते रहते हैं, बट ये हकीकत से परे है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। और अब देखिए दोस्तों, पूर्व सैनिकों के लिए ये लेटर है जो कि 25 मार्च 2022 का है, ministry of defence, department of ex service and welfare की तरफ से जारी किया गया है। और इसकी जो कॉपी है वो तीनों सेनाओं के प्रमुखों को दी गई है, chief of army staff, chief of naval staff and chief of air staff. Subject आपके सामने है, reimbursement of cost of not available NA medicines and consumables under ECHS। यानी कि इसमें ये साफ बताया गया है कि जो पहले एमओडी का लेटर था 30 जनवरी 2019 का, उसको सुपरसीड कर दिया गया है, सप्रेशन कर दिया गया है। मैं यहाँ पर सीधे बताता हूँ आपको कि आपके लिए जब मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, एनी जो मेडिसिन्स हैं वो नॉर्मल कंडीशन में जनरल आप पच्चीस हज़ार रुपये तक की मेडिसिन खरीद सकते हो 30 दिन के लिए। और दोस्तों किसी स्पेशल कंडीशन में आपकी जो, जो मेडिसिन की कैपेसिटी है वो पिचहत्तर हज़ार रुपये तक खरीद सकते हो, एक्सेप्ट कैंसर केस। और कैंसर के केसेस में अगर दोस्तों ज़रूरत पड़ती है तो आप 5 लाख रुपए तक की मेडिसिन खरीद सकते हो जो ECHS में नॉट अवेलेबल हैं। जब आपको वहाँ से एन ए सर्टिफिकेट मिल जाता है तो उसके बाद आप इतने पैसे तक की मेडिसिन 30 डेज के लिए खरीद सकते हो। और दोस्तों ये मेडिसिन खरीदने से पहले आपको non availability certificate O I C E C H S से लेना ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। फिर मिलेंगे आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों JAI HIND, JAI BHARAT.